अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है हम सब भी ठीक हैं। ये देखिए आज सुबह का टाइम है और फॉग काफ़ी ज़्यादा पड़ी हुई है, फिर से सर्दी स्टार्ट हो गई। और फिर मैं नाश्ता बना रही थी, चाय। <laughs> वही सौंफ अजवाइन वाली। और पहले तो मैंने सोचा कि बच्चों को रहने देती हूँ, फिर मैंने कहा नहीं भेज ही देती हूँ, तो फिर इसलिए मैंने बच्चों को रेडी कर दिया था। और अब ये मेरी चाय भी रेडी हो गई है। साथ में ही मैंने मूलियों को क्रश कर लिया था और ये इसमें मैंने मिर्च, नमक और गरम मसाला ऐड कर लिया है। ये भी हमारे घर में, मतलब घर की ही है, हमने लगाई हुई है, फ्रेश थी ये भी, तो शाम को ही तोड़ के लाई थी मैं। तो फिर इनको अच्छी तरह मिक्स करूँगी। और ये मैंने पेड़े भी बना के रख लिए हैं और अब मैं इसकी फिलिंग करूँगी। किस किस को मूली वाला पराठा पसंद है मुझे ज़रूर बताइएगा। और छोटा बेटा मेरा रो रहा था कि नहीं मैंने तो चीनी वाला पराठा ही लेना है, तो फिर मैंने उसको चीनी वाला पराठा बना दिया। <laughs> और बचपन में किस किस ने चीनी वाला पराठा ज़्यादा खाया है वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। तो ये हमारा पराठा हो गया रेडी। और इस पर अब मैं भर के ऑयल लगाऊंगी, इसलिए कि ये अच्छे से फ्राई हो जाए और फ्राई हो के ये क्रंची सा हो जाता है, फिर तो बड़ा ही टेस्टी लगता है। और ये हमारा पराठा भी हो गया रेडी। मैं बच्चों को भी भेज चुकी हूँ और अब मैं अपना नाश्ता कर रही हूँ। ये दही में मैंने चटनी थोड़ी सी डाल के इसकी बहुत टेस्टी ये चटनी बन गई थी। और ये साथ में नींबू का अचार भी मेरा रेडी हो गया था, तो मैंने कहा इसको भी आज मैं चेक कर ही लूँ। तो बस ये था मेरा नाश्ता और साथ में फिर मैंने चाय पी ली। और अब दोपहर का टाइम हो चुका था, तो फिर गाजरें पड़ी थी, मैंने सोचा कि मैं क्या बनाऊँ, फिर मैंने कहा चलो मैं आलू गाजर ही बना लेती हूँ। तो फिर ये मैंने पैन लिया, इसमें ऑयल डाला, फिर मैं इसमें अनियन ऐड कर दूँगी।
और तब तक फ्राई करूँगी जब तक वो गोल्डन, हल्के से गोल्डन ना हो जाए। तो अच्छा जो मेरी वीडियो देखते हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जो मेरी वीडियो पे न्यू हैं, प्लीज़ वो भी लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें मेरे चैनल को। और यहाँ मेरा अनियन गोल्डन हो चुका है तो मैंने इसमें हरी मिर्चें और टमाटर और लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अब एक दो मिनट में इसे फ्राई करूँगी। और फिर मैंने थोड़ा सा ये पानी इसमें ऐड कर दिया था। और अब मैं इसमें हल्दी डालूँगी, कूटी हुई लाल मिर्च और नमक। और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फिर मैं इसमें मैं डाल दूँगी आलू गाजर। उनको भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं पानी डाल के इसे पाँच सात मिनट के लिए इसे मैं रख दूँगी। और ये हमारी सब्ज़ी हो गई है रेडी, क्योंकि इसने ये देखें ऑयल अलग हो गया है, इसका मतलब है ये रेडी हो गई है। बस एक दो मिनट और मैं इसकी भुनाई करूँगी। और इस पर मैंने फिर गरम मसाला डाल दिया था और साथ में ही हरा धनिया, वो भी फ्रेश। ये धनिया भी हमारे लगा हुआ है तो वो जब चाहिए होता है तो फिर इसे तोड़ लाते हैं हम लोग, तोड़ के फिर यूज़ कर लेते हैं। और ये हमारी सब्ज़ी हो गई है रेडी। और आज मेरा दिल कर रहा था तंदूर की रोटी खाने को, काफ़ी दिन से नहीं खाई, तो फिर मैंने तंदूर की रोटियाँ मंगवा ली। साथ में था मेरी दाल और सब्ज़ी और लस्सी और मक्खन। जिस जिसने खानी है आ जाओ। <laughs> और फिर कुछ इस तरह मैंने इसे खाया। और अब थोड़ी देर मैं धूप में बैठ गई थी क्योंकि धूप भी काफ़ी अच्छी निकल आई थी। फिर चार साढ़े चार बजे का टाइम हो रहा था। फिर मैंने सोचा कि अब मैं चाय बनाऊं और चाय भी आज मैंने गुड़ वाली बनाई, वो भी बड़ी ही टेस्टी लगती है, आप भी ज़रूर ट्राई करें। और अब मेरी चाय हो गई है रेडी। अब मैं चाय डालती हूँ कप में। मैं, मेरी चाय और छत। <laughs> बस शाम को यही होता है कि कि थोड़ी देर के लिए मैं छत पे जाऊँ, थोड़ा सा फिरूँ मतलब थोड़ा सा बैठ के आऊँ चाय पी के। तो इसलिए मैं छत पे जाऊँगी। क्योंकि ये हमारे पीछे खेत वगैरह है ना तो ये हरियाली वगैरह देखती हूँ तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसलिए मैं थोड़े से टाइम के लिए मैं छत पे चली जाती होती हूँ। तो अच्छा अब आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे आप ज़रूर बताइएगा और अपनी प्यारी प्यारी दुआओं में याद रखिएगा। और अगर मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और मैं आपसे मिलूँगी अब नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।